मैंने शौर्स बनाय था जिसमें रिलेशन्शिप्स या करियर कौन सा चूस करना चाहिए इसके उपर था थोड़ा सा मुझे लगा कि इसके बारे में ना डीटेल में बात करते हैं क्योंकि ये इतनी छोटी एक दो लाइन में बात करने वाली चीज है नहीं तो इसमें मैं थोड़ा अपना कहानी जो मैं community posts लगा रही हूँ उसमें जो love stories है उससे भी बहुत सारी inspired जो inspiring कहानियां है उनसे क्या मैंने सीखा है जिन्दगी में overall जो सारे चीज़े देखते आते हैं उनसे भी क्या चीज़ सीखा उससे मैं इस चीज़ को बताऊंगी तो बात आजाते हैं relationship या career जब हम student रहते हैं तो हमें यह चीज़ सिखाया जाता है always कि हमें अपने पढ़ाय पे focus करना चाहिए अपने बिल्ड करना चाहिए जब हम career में रहते हैं job कर रहे होता है तो वहां पे भी हमें यही चीज़ सिखा जाता है कि आप अपने career पे focus करो लेकिन मन जो है न कहीं न कहीं या तो student life पे या फिर career वारे life पे चला ही जाता है तो और बहुत प्यार के तरफ और यह गरत बात बिल्कुल भी नहीं है यह बिल्कुल सही बात है आप बिल्कुल जा सकता है लेकिन यहां पे जो condition है न कि आप अगर खुद को build नहीं करते हो अगर आप अपने आपको build करने पे नाकाम रहते हो तो आप एक रिष्टे को कैसे निभाओगे इसको मैंने पहल कि आपका जो income status है वो नहीं बनता तो आप खुद को या फिर अपने family को कैसे take care करोगे राइट तो फिर relationship प्यार महपत से तो आपका पेट नहीं चलने वाला आपका दिंचरिया नहीं होने वाला तो आपका income status बना रहना तो important है ना तो अभी अगर मैं relationship का बात करूँ कि करि situations आये life में कुछ हालात आगये कुछ ऐसे mode आगये कि आपको अपने partner के साथ में अलग होना पड़ा या फिर रिष्टा नहीं चला या कुछ भी problem हो गया दोनों मेंसे कोई agent desperate हो गया या फिर कोई agent ज्यादा giving हो गया या फिर ऐसा ही हो गया कि it was not an equal give and take right so इसमें आप फिर क् फिर किस बिरो से जाने दे इतना प्यार था खतम हो गया भरोसा करना पड़ेगा आपको क्यों मैं बतारी हूं दो स्टोरीज मैंने यूट्यूब कम्यूटीबे लगाने वाली हूं मुझे exactly same दो स्टोरीज मेले जो काफी मतलब सारे स्टोरीज मेरा आपको फिल्मी लगेग I have got I am uploading 23 couples जिसमें से एक जो couple है that I have that I don't know मनलों Google से कुछ collected couple pictures में से एक था जो की बहुती old couple जो था आप लोगो दिख्या होगा मैंने अप्लोड कर दिया है उसको and बाकि जितने भी young couples है मैं सबको जानती हूं so 22 couples I already know them and out of 22 couples I think two couples का कहानी या तीन couples का कहानी मैंने नहीं लगाया है उनका just pictures है and उनके कुछ happy moments है अलग से मैंने लगाया है but वो कहां से मिले उनका क्या background है मैंने कैसे जानती हूं यह सब मैंने नहीं पोस्ट किया है जबकि personally उन मैं से मैं शायद एक जन का नहीं जानती हूं उतना detail मैं मतलब जानती सबका ही हूं मैंने पूछा निये कि exactly क्या क्या हुआ था बढ़ सबको ही मैं जानती हूं so you will find 19 stories in detail post हूआ है 19-20 stories in detail में पोस्ट हूआ है आप लोग stories पढ़ सकते हो and they are all successful love stories and 23 couples आपको दिखेंगे so उसमें से जो कहानी मैंने देखा बहुत सारे लोगों के relationship at us के चलता रहा कुछ में बहुत ही simple था कुछ में problems थे कुछ में family issues थे सब ही ने success पाया resolve कर लिया उसमें से दो कहानी ऐसे थे कि relationship चला कुछ महीने या साल तक बहुत उच्छे से चला उसके बाद ऐसा कुछ हुआ दोनों में दोनों break up हो गया दोनों का दोनों अलग हो गया ठीक है फिर अलग होने के बाद कुछ महीने या साल बाद दोनों partners मिले या तो ऐसे casually मिले या फिर उन में से किसी एक में realize कि मुझे बात करना चाहिए मुझे उसके पास जाना चाहिए सो उस तरीके से बात दुबारा start हुई और फिर शाली में manifest होगी convert हो गया सो यहां से यही सीखने को मिलता है न इन दौरान जो एक जन का 6 साल का gap था और दूसरे जन का 10 महीना का gap था depends कि आपका story किस तरीके से चल रहा है gapping can be anything 6 साल के बाद में फिर होना इसलिए पर दौरा को चार लोग अपनी आपको बिल्ड करने पर लगा दिया अपने दोनों अलग अलग सिटीज में चले गए मिलना बंद हो गया अपने करियर पे अपने education पे अपने life को बिल्ड करने पर focus कर दिया उसमें successful हो गए जब successful हो गए तब कही न कहीं से वो लोग वापस से जुड़े वापस से मिले तो अगर वो लोग रोते फिरते और कुछ ना करते बेचारे बनके रहते तो क्या एक partner दूस्टे partner से शादी करता भी कोई भी इंसान चाहे लड़का हो या लड़की एक stable इंसान आज करके दुनिया में पहले जो था कि हाँ एक housewife के तरीके से लड़किया कुछ ना करे तो भी चल जाती थी बट अपने self-respect के लिए भी लड़किया भी करती है लड़के को तो करना ही होता है क्योंकि एक society का pressure रहता है कि you have to take care of your family set up ऐसा है anyways even if you are getting married or not getting married you need to at least take care of yourself you cannot depend on anybody for your livelihood आपके जिन चरिया के लिए आपके परेंट साथ को खिलाएंगे या कोई आपको खिलाएगा ये format अभी नहीं चलता है आपको अपना take care करना होगा बहुत competitive world है so if you don't focus on your career and yourself क्या होगा जब अगर आप लोग वापस से मिलते भी हो और आप वो नीचे की नीचे रहे गए तो वो partner को आपने interest नहीं आएगा आपको भी एक कही न कहीं से शायद खराब ही लगेगा लगे या ना लगे जब बात बनेगी नहीं उस तरीके से राइट so यही से सीखने को मिलता है कि आप अपने करियर पर फोकस करते रहो जैसे मैंने अपने कहानी बताई थी उसके बाद मैंने बताया था कि दर इस सम्तिंग I'll tell about it my story so yeah telling about my story also I became friends with somebody and मुझे उस इंसान के साथ में अच्छा बॉंड महसूत हुआ we found that we can like it can work out within us and कही न कहीं कुछ सिटुएशन से हुए कि चीजे शाइद उतनी स्मूद नहीं रही because there are some some complexities in everybody's life and situations इसको में डील करना होता है but somewhere you can know मैंने और एक वीडियो भी बनाया है in shorts में जहां पर मैंने बोला go by your gut जब भी मुझे कोई पूछता है क्या सही है क्या सही है क्या गलत है मैं बोलती हूँ go by your gut कहीं नहीं कर यह गट फिलिंग रहता है this is gonna work out this will definitely gonna work out this will definitely gonna work out right so like the other stories जहां पर उन्होंने उस चीज को जाने दिया और अपने आप पर focus किया वही चीज में मेरे पास ऐसे बहुत सारे लोग जब मैंने community post जाला that you can connect with me with your issues any kind of queries तो मेरे पास वह रिलेशनशिप वाले ही queries आये एक help से जुड़ा हुआ आया था तो मैंने affirmations या क्या करना है उस चीज़ पर बोला मैंने रिलेशनशिप वाले लोगों को उनके situations के हिसाब से चीज़े बताए उनमेंसे किसी को मैंने ये पूछा कि आप ये चीज़ सोचो कि partner अभी अभी आप पागल हो जाले हो क्या अभी अभी आपके लिए षादीं इंपॉर्टन है क्या अभी आपको शादी करना है Is it important what is the priority in your life right now क्या ऐसे है कि आज की आज आपको शादी प्लान earnestहोरा है एक मैना टाइम एका प्र साथ इतायम नहीं है को पूछा कि क्या अभी-भी मुझे यह चीज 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 चीज? No, it's not like that. I have time. I have years. जब मैं बहुत चोटी थी, मैं उतना disclose नहीं कर रही हूँ, बड़ जब मैं बहुत चोटी थी, मैंने कुछ सोच के रखा था कि मुझे इस time पर settle, अगर होना भी है, तो इस time पर होना है, तो मैं उससे इतना पहले से क्यों सोचू कि कोई मेरी जिंदिगी में है या नहीं है, अगर आपके life में किसी को manifest होना है, वो इंसान आपके लिए से हैं, अगर आपने दिल से, जो वो रोम शांतियों के dialogue है, अगर आप दिल से किसी चीज को चाहते हो, दिल से किसी को प्यार किये हो आपने, आप दोनों में एक बहुत strong connection रहा है, तो यकीन मानो, वो workout करेगा ही करेगा, आप परसन नीज तो कम बैक फॉर शूर, आपको कुछ करने की या सोचने की जरूरत नहीं है, आप बस अपने आपे फोकस करो, बीच बीच में उसका याद आए, तो you can pray, you can put some good vibrations, you can give some good thoughts, ठीक है, आप वो कर सकते हो, हमेशा वैसा नहीं होता है, इंसान ही, कभी-कभी गुस्ते वाले thoughts भी आजाते है, जैसे मेरे साथ भी बहुत बार हुआ, गुस्ते वाले thoughts आजाते है, कुछ खराब moments के बार में शायद वो यह कर रहा होगा, वो कर रहा होगा, यह सारे आते हैं, तो आजाते है, अगर आप रिष्टे में भी रहते हो, तब भी तो लड़ाईया हो सकती है, कि आपको हमेशा ही अच्छा सोचना है, कभी-कभी जैसा-जैसा फील करोगे, वैसे-वैसे रहो, पर अपने आप पर फोकस करो, अगर वो इंसान और आप उनके लिए, और वो आपके लिए सही होंगे, तो और आपने उनको दिल से चाहा है, और उन्होंने भी आपको चाहा है, तो वो manifest back करेंगे ही, मुझे ये चीज़े फिल्मी नहीं, ये चीज़ रियल लाइफ में, लोगों के जिंदिगी में, उनके स्टोरीज के थूपे, और confirmation मिला, कि हाँ ये चीज़ पॉसिबल है, ये चीज़ हो सकती है, आप लोग मेरे कम्यूनिटी पोस्ट को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से inspiration दे सकते हैं, कि अगर दूस्टे लोगों के जिंदिगी में, मैंने ये चीज़ बोला है, या फिर कुछ लोगों के साथ होता है, तो आपके साथ भी होगा, तो वही चीज़, मैंने रियल लाइफ मुझे, विद गौद्स करेस्ट अच्वोड मुझे ऐसे examples मिल गए, जहाँ पे लोगों ने वैसे stories भी share किया, कि सारे लोग ही, कि अपने अपने करियर में, किसी ने भी self love नहीं चुड़ा, सब ने अपने आपको और अपने करियर को focus करने वाले लोग है, जितने भी लोगों के stories है ने, वो सारे working है, वो सारे अपने आप पे focused है, और साथ में उनका relationship कभी चला, कभी तूट के फिर से जुड़ा, कभी struggles के साथ में जुड़ा, बहुत सारे आप वो stories को read करना, follow करना आप लोगों बहुत motivation and inspiration मिलेगा, आप लोगों समझ में आएगा, कि एक चीज को मुकमल होने के लिए सब के जिन्दिगी में अलग-अलग situations आते हैं, लेकिन वो होना होता है, तो वो कहीं न कहीं से होके ही रहता है, चाहे आज होगा, या आज से एक साल बाद होगा, या दो साल बाद या पांच साल बाद, लेकिन जो होना होगा, वो होके रहेगा, अगर वो आपके लिए सही है, तो वो आपसे कोई छीनने सकता आपको कैसे समझाएगा कि वो सही है कि नहीं कभी हमारे मन में कोई भी चीज का बहुत मन करता है जैसे जंक फूड जैसे खाने का बहुत मन करता है लेकिन वो हमारे लिए सही नहीं है लेकिन आपको आपके inner self को पता है कि वो वो चीज मेरे लिए सही नहीं, आपके intuition को पता है, आपके gut feeling को पता है आपके soul को मतलब जो बोलते हैं ना विवेक बोध होना, वो विवेक में आपको पता है कि नहीं ये चीज ना मेरे लिए सही नहीं है, मुझे मन जरूर हो रहा है लेकिन यह चीज मेरे लिए सही नहीं है वैसे आपको रहा कहीं न कहीं आपको खुद ही पता चल जाएगा कहीं से भी आपको अंदर से पूछो question कि क्या यह मेरे लिए सही है? Is this meant to work out? Is this right for me? अपको समझ आ जाएगा question करो खुद को अगर आपको अपको अंदर से आवाज आती है अंदर से एक सुकून वाला महसूस होता है ना आपको जिस पार्टनर आपके लिए सही होगा ना उसके बारे में सोच के या उसके साथ में मुमेंस में आपको सुकून महसूस होगा ठीक है मैं अपने experience से आपको share कर लिए क्योंकि ये एकदम से होता है आपको कही ना कही से अंदर से एक अलग सी आवाज आएगी एक अलग सी confidence आएगी आपको पता रहेगा कि आपको चटपटाने के ज़रूरत नहीं है हाँ हो सकते है उसको देख कि आपको excitement हो उससे बात करने का मन करे आपको उससे मिलने का मन करे आप शायद उसको भारवा फोन या message कर दो लेकिन कही ना कही वो चीज उस टाइम पे बने या ना बने आपको पता चल जाएगा कि वो चीज बनना ही है ठीक है तो इसलिए अगर कोई भी रिष्टा किसी का खराब भी हो रहा है या नहीं भी चल रहा है या फिर तूटने का कगार पे है या फिर तूटने जा रहा है या फिर तूट गया है वो वापस से जूर सकता है अगर आपने दिल से उसको चाहे आपको answer मिल जाएगी आपको बिलकुल मिल जाएगी जब आपको पता चलेगा ना कि हाँ यह हो जाएगी होने वाले कभी कभी आपको बहुत excitement होगा और लगेगा कि क्यों अभी क्यों नहीं हो रहा है थोड़ा patience बना के रखो आपके लिए जो right time होगा उस time पे बिलकुल होगा उस वक्त जिंदिगी में और भी बहुत सारे शेत्र है और भी बहुत सारे आपके parts and parcels है उस पे focus करना start कर दो जो हर कोई बोलता है यह सच में होता है अब करके देखो यह सच है आप बाकी सारे चीज़ पे focus करो बीच बीच में वो सारे moments वो सारे खयाला ताएंगे लेकिन आपको बहुत सारे अगर आप dating भी कर चुके हो यह बहुत सारे लोगों से मिल भी चुके हो बहुत सारे relationships भी रख चुके हो और इंच marriage के लिए भी लोगों को देख रहे हो या love चिसमें भी आप जाओ आपको जो what's your राशी cinema में फिर में था ना 12 लड़कियों को देखा था लेकिन एक लड़की के लिए feelings जगी थी लगा था कि यही होगी लास्ट तक उसी के साथ में हुआ था ना शाली तो आपको बहुत सारे options में भी ना समझ में आ जाएगा नहीं यार यही सही है यह इनसान ठीक है इसी के साथ में होना है बाकी सारे लोग कितने भी अच्छे हो कितने भी आपके साथ में matching points हो या कितने भी compatible हो जाए जो इनसान आपके लिए बना होगा ना आपके दिल में वह आवाज आएगी आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यार यह इनसान के साथ में बहुत सारे differences है हम बहुत अलग है लेकिन कहीं ना कहीं हम एक दूसरे के लिए सही है कहीं ना कहीं यही वह इनसान है जो मेरे लिए आपको दिल से अलग सी आवाज आएगी आपको समझ में आ जाएगा इसलिए यह चीज बोला जाता है कि जो इनसान के लिए मैं फील कर रहे हैं या फिर वह इनसान इतने सारे billions of लोगों में से हम गिने चुने ही कुछ ल उनको भी दोनों तरफ से one-sided loves भी होते हैं कभी कभी one-sided infatuation भी हो जाते हैं जिनको बहुत strong feel करते हैं कहीं यह back of the mind हमें लग रहा होता है कि शायर या नहीं होगा लेकिन कुछ के साथ में आपको लगेगा कि होगा भी या नहीं होगा लेकिन फिर भी लगेगा कि हाँ यह हो इतने आप रिलाक्स हो जाओगे शान्त हो जाओगे आपको confidence मिलेगा कहीं न कहीं आपको समझ में आजाएगा कि घूम फिर के यार इसी के साथ में होना है यह है तो इसलिए अपने career पे focus करो अपने आपको build करो ताकि जब वो इंसान आपस से मिले उसको अंदर ही अंदर proud म है कितना proud महसुस करें कि वो आपको अपने husband या wife पुलाने के लिए तो खुद को इतना strong बना लेजिए इतना काविल बना दीजिए कि आपको भी proud महसुस हो उस इंसान के साथ में जुड़ने के लिए उसकी बराबरी उसकी उससे भी और बहतर उस पदम है यह ऐसा नहीं को कंपिटेशन है लेकिन खुद को जितना बहतर कर सको वो भी जितना बहतर कर से कि दोने एक दूस्ट्रे को दूर से भी bless करो कि मैं भी बहुत अच्छा बन जाओ तुम भी बहुत अच्छा बन जाओ और अपने best forms पे हम वापस से मिले इसी जनम में मिले और बहुत ही खुप